गुड मॉर्निंग मैम एंड माई डियर फ्रेंज आज की मेरी कहानी है बिलिया और बंदर एक नगर में दो बिलिया रहती थी दोनों में जहरी दोस्ती थी वह एक दिन वह नगर से बहारे बुजर रही थी दोनों को एक रोटी मिली वह दो वह बहुत खुश हुए वह रोटी उठाकर जंगल की तरफ गए उन दोनों ने रोटी आधी आधी बाट ली फिर वह फिर उन दोनों में बहां सोगए कि तुम्हारे पास जादा रोटी है पेड़ उन दोनों का जगड़ा सुनकर पेड़ पर वैठा बंदर नीचे आया और पूछा बहनों तुम क्यों लड रही हो फिर बिलियों ने एपनी सारी बाद बंदर को बताई बंदर ने कहा कि मैं तुम्हारा जगड़ा सुलजा देता हूँ वो दोनों मान गई फिर जिस तरफ जादा रोटी थी उस तरफ का एक टुकड़ा बंदर में खा लिया वह ऐसा करते करते सारी रोटी खा गया बिलिया उसका मूँ देखते रहे गई बंदर रोटी खाकर भाग गया मोरल हमें किसी से भी जिखड़ा नहीं करना चाहिए उससे दूसरों का फाइदा और अपरा नुकसान होता है थांक यूँ